जय सीताराम दोस्तों, आज हम आपको अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से एक विशेष पद्धति से काढ़ा बना के तैयार करने का हम जो प्रयोग है वह आपको दिखाने भी जा रहे हैं और साथ साथ बताने भी जा रहे हैं कि यह हम कैसे तैयार करते हैं और किस कारण से तैयार करते हैं और उसी के ऊपर एक चर्चा टाइप में हो जाएगी। दोस्तों, यह हम एक पात्र में जो हमारे इस समय चल रही हैं नौ दुर्गाएँ और नौ दुर्गा में जबा जो हमारा बोया जाता था तो उस जबा का जो माता जी में चढ़ा हुआ था तो उस जबा को हमने ले लिया है। वेस्टेड ना जाए और जवारा जब बोने से इतना लाभ होता है तो मेरा मानना है कि उसको खाने से भी और ज़्यादा लाभ होना चाहिए। तो हमने इसमें ये जवा है, आप देख सकते हैं। ये पूरा पूरा जवा है। दिख रहा है आपको। और इस जवा को ले लिए हैं। इसी में हम तुलसी डाल दिए हैं, एक पंद्रह बीस पत्ते तुलसी ले लिए और बीस ग्राम जवा ले लिए, जवारा जिसको बोलते हैं, उसको ले लिए हैं। अब हम इसमें एक बिही का पत्ता डाल रहे हैं। ये बिही का, बिही हमारे आश्रम में लगी हुई है और यहाँ की सभी जड़ी बूटियों का हम उपयोग करते हैं और किस तरह करते हैं वह हम बतला रहे हैं। तो दोस्तों, जिनके लीवर में दिक्कत हो गई हो, फैटी लीवर हो गया हो या आंतों में सूजन रहती हो या पेट साफ नहीं होता है, गैस्ट्रिक ज़्यादा बन रहा है या इसी भी प्रकार की कोई पेट की समस्या, संग्रहणी की समस्या हो गई हो, तो इस तरह हम इसका उपयोग करेंगे। इस पत्ते को हम जो है तो तोड़ लेते हैं छोटे-छोटे भागों में और हल्का तोड़ने के बाद इसमें डाल देते हैं। इसमें स्वादानुसार हम चीनी भी मिलाते हैं। जिस प्रकार क्या है, बहुत से रोगी नहीं पी पाते हैं तो शक्कर का प्रयोग कर हम इसको मीठा भी बनाते हैं, जिससे आसानी से चाय के माफिक इसको पी लें, जिससे हमारे लीवर, आंतें और किडनी और इसी प्रकार के सभी अंग जो है तो ठीक हो जाए। अब इसमें हम एक, दो, तीन आइटम बता चुके हैं। तीन आइटम जैसे ज्वा मतलब जवा हो गया, तुलसी हो गई, शक्कर हो गई। अब ये देखिए, इसको कहते हैं छोटी दूधी।
ये बहुत बेमिसाल ताकत है। जब रस रसादि धातु का पाचन नहीं हो पाता है, सप्त धातुओं जो होती हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र तो जब रस और रक्त का अच्छा संयोग नहीं बनता है तो यह दूधी हमारी बड़ी अच्छी काम करती है और रस रसादि धातुओं को मज़बूत करने का काम करती है। तो इसको हम थोड़ी सी दूधी ले लिए, ये करीब मुश्किल से दो तीन ग्राम होगी। अगर हाँ तीन, दो तीन चार ग्राम, पाँच ग्राम के समथिंग आप ले लीजिए, इसे दस ग्राम लेना चाहिए, पर काफ़ी सारी औषधि हैं, इसलिए हम कम मात्रा में ले रहे हैं। इसको भी हम डाल देते हैं इस काढ़े में। अब हम क्या करते हैं कि ताज़ा अभी भुई आंवला लगा हुआ था, ये देखिए भुई आंवला है, ताज़ा भुई आंवला ले लेते हैं। यह भुई आंवला जो है तो हमारे लीवर संबंधी और हेपेटाइटिस बी संबंधी या विटामिन ट्वेल्व का जो है तो पूर्ति करने हेतु बहुत अच्छी मानी गई है। और जो है तो हम इसका उपयोग इसी प्रकार इसको भी मसल कर हम इस काढ़े में डाल देते हैं। ये देखिए, बिही का पत्ता जो है तो आंतों को साफ़ करता है और मल का निष्कासन में अच्छा मदद करता है। अब हम इसको काफ़ी देर तक पका लेंगे और इसमें चार गिलास पानी अभी और हमको डालना है। दो गिलास डाल दिए थे, दो गिलास और डाल देते हैं। चार गिलास हम इसमें पानी डालते हैं और इसको पकाते पकाते हम करीब एक गिलास जब बचेगा तब हम पका लेंगे और इसको हम जो है तो ऐसा पिएँगे जैसे चुस्की लेके हम चाय वगैरह पीते हैं। और यह प्रयोग दोस्तों सुबह के खाली पेट करना है, निराहार करना है, जब आप कुछ खाए पिए ना हो तब इसका प्रयोग करना है और प्रयोग करके और अपने आप को स्वस्थ बनाया जा सकता है। आपके आसपास लगी चीज़ों बड़ी कीमती हैं, उसी को मॉडिफाई कर बड़ी बड़ी कंपनियाँ हमको दूसरे रूप में कैप्सूल मात्र में या गोली के रूप में हमको देते आ रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, कल हमने सतावर का काढ़ा बनाया था और यहाँ सभी लोगों को पिलाया था, उसी की सतावर निकाली हुई है। अभी इसी को हम ले जाके कहीं गाड़ देंगे तो ये फिर से उसी तरह हो जाएगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जो लोग नए हो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएँ, जिससे हमारे आने वाले वीडियो आप तक पहुँच सकें, और शेयर करें जिससे अन्य लोग भी इन जड़ी बूटियों का उपयोग कर अपने को स्वस्थ कर सकें, जो हमारे बनाने का वीडियो बनाने का उद्देश्य है। धन्यवाद दोस्तों।